PMC बैंक मामले में ईडी ने मुंबई में छह जगहों पर छापेमारी की है। वहीं ईडी ने HDIL के निदेशकों और PMC बैंक के अधिकारियों के खिलाफ केस दर्ज कर लिया है। PMC बैंक के मैनेजमेंट पर आरोप है कि उसने अपने नॉन परफॉर्मिंग एसेट और लोन वितरण के बारे में आरबीआई को गलत जानकारी दी है। वहीं PMC बैंक के निलंबित हो चुके पूर्व एमडी जॉय थॉमस ने बताया है कि बैंक द्वारा दिए गए लोन का करीब तिहत्तर फीसदी हिस्सा सिर्फ एक company housing development and infrastructure को दिया गया है, जो कि दिवालिया होने की प्रक्रिया से गुजर रही है।